अलो फ्रेंड्स आज हम बनाने जा रहे हैं किरीमी गोलकपा जिसकी रिजपी आपको ढूने से भी कहीं नहीं मिलेगी तो चलिए हम बनाते हैं सबसे पहले हम पानी बनाएंगे पानी के लिए हमने लिया है इमली का पानी मिर्ची पाउडर धनिया पाउडर काला नमक सफेद पूदिने का पत्ता धनिया पत्ता और चीनी इन सबको हमें अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है इसमें हम थोड़ा सा हिंग भी डालेंगे अब हम फिलिंग के लिए हमने यहाँ पर लिया है ग्रेट किया हुआ गाजर और खीरा हरी मिर्च काली मिर्च कुटा हुआ और मेवनीज इन सबको अच्छी तरह से हमें मिक्स कर लेना है अब हमें इसे गुलगप्पे में अच्छी तरह से भर देना है एक-एक करके फ्रिंट्स ये गुलगप्पा खाने में बहुत ही ज्यादा टेस्टी है आप इसे बिना पानी कभी खा सकते हैं और पानी के साथ भी अब हम यहाँ पर पानी को तीन भागों में बाट दिया है हरा, लाल और भूरा अब हर एक गलास के उपर हम अपने गुलगप्पे को रखेंगे पूदिने के पत्ते से इसे हम सजा लेंगे फ्रेंड्स हमारा क्रीमी गुलगप्पा बनकर त्यार हो गया है आप इसे अपने पड़िवार के साथ अपने बच्चों के साथ खाएए मेहमानों को खिलाएंगे तो आप तारीफे ही तारीफे पाएंगे अगर हमारा वीडियो आपको पसंद आये तो लाइक, सेर और सब्सक्राइब करना ना भूले धन्यवाद